Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे टेस्टी खट्टी मीठी chutney, जिसे कि आप एक ही बार में बहुत अधिक मात्रा में बनाकर 6 महीने तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और आपका जब भी मन करे तो इसे चाट फुल्की के साथ एंजॉय कर सकते हैं। यदि आप इसे फुल्की के साथ खाना चाहते हैं तो जब खाएं उस समय इसमें थोड़ा सा पानी, थोड़ा लाल मिर्च और थोड़ा नमक डालकर मिक्स कर लें तो यह fulki wali chatni बनकर रेडी हो जाएगी। और इसे हम ड्राई मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर पाउडर से बना रहे हैं। तो यदि आप इमली खाना पसंद नहीं करते हैं या तो फिर इमली खाने से परहेज करते हैं तो यह chutney आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। यहाँ हमने एक कढ़ाई में 1/4 कप अमचूर पाउडर लिया है। यदि आप इसे इमली से बनाना चाहें तो 1/4 कप ही इसमें इमली का पल्प डाल लें। आधा कप गुड़ डालेंगे। आप चाहें तो गुड़ की जगह इसमें चीनी का यूज़ भी कर सकते हैं। 1 चम्मच काला नमक, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच चाट मसाला। और इसके बाद इसमें हम 1 कप से थोड़ा कम यानी कि 0.75 कप हम इसमें पानी डाल देंगे। और अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसे गैस पर रख देंगे और गैस पर मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए 5 मिनट तक पकाना है। यदि इस तरह से chutney बनाकर आप रख लेते हैं तो आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो जब चाहे तब आप चाट फुल्की बनाएं और चाट फुल्की के साथ इसे एंजॉय करें। आप इसे समोसे पकोड़े के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसे पकाते हुए हमें 5 मिनट हो चुके हैं और इसमें अच्छी साइन भी आ चुकी है। और अब गैस ऑफ कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। और यह अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है तो इसमें 1 चम्मच तरबूज के बीज डाल देंगे। यह पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप ना डालना चाहें तो बिल्कुल ना डालें। और यह chutney काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और इसे स्टोर करके एक एयरटाइट कंटेनर में रख लेंगे। तो लीजिए, हमारी टेस्टी chutney बनकर रेडी है। I hope कि आपको आज की हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.